Welcome back to my another video. और आज के टॉपिक के अंदर हम Heart and Blood Vessels को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम ब्लड प्रेशर रेगुलेशन की डायग्राम को थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लें तो इसके अंदर हम वो तमाम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो ब्लड प्रेशर इक्वल होता है cardiac output multiply by peripheral resistance. अब ये चीज़ें क्या हैं और ये किस तरह से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। कार्डियक आउटपुट हम बेसिकली कहते हैं कि हार्ट से पर मिनट कितना ब्लड पंप हुआ है, और पेरिफेरल रेजिस्टेंस हम कहते हैं कि जो आपका ब्लड वेजल से क्या रेजिस्टेंस मिल रही है। ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर और रोल प्ले करते हैं ब्लड प्रेशर की रेगुलेशन में। अगर किसी चीज़ दोनों में अगर कोई अप एंड डाउन आता है तो it means blood pressure की रेगुलेशन में कोई भी चेंज आएगा, ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ कर सकता है, डिक्रीज़ कर सकता है। कार्डियक आउटपुट में हम देखें तो हमारे पास दो चीज़ें हैं, एक ब्लड वॉल्यूम और दूसरा हमारे पास है कार्डियक फैक्टर। कार्डियक फैक्टर को हम देखें तो जैसा कि हमें पता है कि हार्ट हमारा एक पंपिंग आर्गन है, हार्ट ने क्या करना है, ब्लड को पंप करना है। अब ये जो हार्ट का पंपिंग मैकेनिज्म है ये दो चीज़ों पे डिपेंड करता है। नंबर वन कि कितनी फोर्स आपका हार्ट लगा रहा है, यानी उसके कितने मसल्स एफिशिएंट हैं पंप ड्यूरिंग पंपिंग, और इस चीज़ को हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्टिलिटी। दूसरी चीज़ आता है हार्ट रेट। हार्ट रेट हम कहते हैं कि what is the speed of heart, यानी कितनी स्पीड से हार्ट जो है वो पंपिंग का मैकेनिज्म कर रहा है। वो स्पीड उसकी स्लो है, वो स्पीड उसकी नॉर्मल है या बहुत ज़्यादा फास्ट स्पीड है। तो कार्डियक आउटपुट के कार्डियक फैक्टर्स में दो ये ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। ऊपर अगर हम देखें तो ब्लड वॉल्यूम है, ब्लड वॉल्यूम में हमारे पास सोडियम वगैरह आता है। अगर हम पेरिफेरल रेजिस्टेंस की बात करें तो पेरिफेरल रेजिस्टेंस के अंदर हमारे पास आती हैं दो चीज़ें, दो फैक्टर्स आते हैं जो वेजल्स की कंट्रोलिंग में रोल प्ले करते हैं। एक आता है कंस्ट्रिक्टर, दूसरा आता है डायलेटर। कंस्ट्रिक्टर और डायलेटर में जो हार्मोन है वो कंस्ट्रिक्ट या डायलेट करेंगे ब्लड वेजल्स को। कंस्ट्रिक्टर्स के अंदर हमारे पास ये कुछ नाम हैं जिनको हमने याद रखना है for M C Qs point of view से। ये आ सकता है कि कंस्ट्रिक्टर में कोई भी ऑप्शन दे के पूछा जा सकता है कि इनमें से कंस्ट्रिक्टर बताएं। एंड then dilators हैं। डायलेटर्स में हमारे पास एक है नाइट्रिक <clears throat> prostaglandin वगैरह है। अब अगर हम यहाँ पे डायलेटर्स की ही बात करें तो यहाँ पे एक हम बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे और वो ये है कि आपने देखा होगा कि कुछ पेशेंट्स को अगर एक टैबलेट दी जाती है, जो हमने जो नाइट्रोग्लिसरीन की टैबलेट टैबलेट दी जाती है स्पेसिफिकली, वो सब लिंगुअली दी जाती है, यानी उनको कहा जाता है कि उन्होंने ज़ुबान के नीचे रखनी है और वो ओरली नहीं दी जाती। बेसिकली इसके पीछे एक स्पेसिफिक मैकेनिज्म है, यानी कि इसके पीछे एक रीज़न है कि हम उसको सब लिंगुअली क्यों देते हैं और हम उसको ओरली नहीं देते।
बायो अवेलेबिलिटी की बात करें तो हमने अगर फार्माकोलॉजी में ये पढ़ा कि जो हमारी पाँच सौ एम जी अगर ड्रग है तो वो पाँच सौ एम जी ड्रग पूरी हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होती, ठीक है, क्योंकि ड्रग के ऊपर कलरिंग भी हुई है, उसके ऊपर डिफरेंट कोटिंग हुई है, तो ये ज़रूरी नहीं कि अगर पाँच सौ एम जी ड्रग है तो वो सारी की सारी सेम एज it हमारे इंटेस्टाइन तक जाके एब्जॉर्ब करेगी। अगर नाइट्रोग्लिसरीन की बात करें कि वो सबलिंगुअल क्यों दी जाती है, क्योंकि उसकी जो बायो अवेलेबिलिटी है वो बहुत ही कम होती है, और अगर उस ड्रग को हम ओरली यूज़ करते हैं तो ninety to ninety five percent drug जो है वो वेस्ट हो जाएगी, सारी मेटाबोलाइट्स हो जाएगी स्टमक में जाके, ठीक है, और एंड पे जो हमारे पास एंड प्रोडक्ट है वो इतना कुछ भी नहीं बचेगा। That's why हम उसको सबलिंगुअल दी जा दी जाती है वो टैबलेट, ताकि वो एफिशिएंट एब्जॉर्ब हो सके, वेल एब्जॉर्ब हो सके। अब क्या होता है कि रेजिस्टेंस जैसे ही इंक्रीज़ करता है तो आपका ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा होगा, और रेजिस्टेंस तब ही इंक्रीज़ होगा जब वेजल्स कंस्ट्रिक्ट करेंगी। इस वजह से हम जो डायलेट है वो पेरिफेरल रेजिस्टेंस को हम डायलेट करते हैं थ्रू डायलेटर्स, ठीक है, पेरिफेरल रेजिस्टेंस जिससे कम होगी। अब उसके बाद अगर हम पेरिफेरल रेजिस्टेंस में न्यूरल फैक्टर्स की बात करें तो उसमें भी हमारे पास दो चीज़ें आती हैं, एक कंस्ट्रिक्टर और दूसरा आता है डायलेटर। सबसे पहले अगर हम कंस्ट्रिक्टर की बात करें तो you have to remember that जब अल्फा एड्रेजेनिक रिलीज होगा, ठीक है, तो it will act as constrictor, और जब बीटा एड्रेजेनिक रिलीज होगा तो then it will act as dilator. तो ये थे ब्लड प्रेशर की रेगुलेशन में वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए था कि ये कौन कौन से ऐसे पॉइंट हैं जो ब्लड प्रेशर की रेगुलेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और किस तरह से ये रोल प्ले करते हैं। सेकेंड डायग्राम हमारे पास आती है। इस डायग्राम के अंदर हम देखेंगे कि फॉर एग्जांपल किसी पर्सन का बीपी ड्रॉप किया है। नॉर्मली हमारे पास ब्लड प्रेशर होता है वन ट्वेंटी बाई एटी, लेकिन अगर कोई ऐसा पर्सन है जिसका ब्लड प्रेशर इस वैल्यू से ड्रॉप कर गया है, कम हुआ है, तो क्या होगा, सिग्नल जाता है किडनी को कि किडनी को ये सिग्नल जाता है कि सोडियम बाहर नहीं निकालना, यानी सोडियम को वहीं पे स्टॉप कर दो। बेसिकली सोडियम क्या कर रहा होता है कि जो आपका ब्लड वॉल्यूम ऑफ हार्ट है उसको इंक्रीज करवा रहा होता है। जो ही किडनी को ये सिग्नल जाता है, किडनी आगे से हार्मोनल मैकेनिज्म को फॉलो करती है और वहाँ से रेनिन रिलीज होगा किडनी से, और वो क्या करेगा, एंजियोटेंसिन है जो जिसको वो कन्वर्ट करता है एंजियोटेंसिन वन में। फिर एक कन्वर्टिंग एंजाइम आएगा जो एंजियोटेंसिन वन को कन्वर्ट करेगा एंजियोटेंसिन टू के अंदर, ठीक है। ऑन the other hand अगर हम बात करें उस पर्सन की जिसका ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ कर जाता है। तो अगर किसी पर्सन का ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ करेगा तो उसमें सिग्नल जाएगा कार्डियक सेंसर्स को और वो आगे से सिग्नल सेंड करेंगे किडनी को कि वेजोडाइलेशन करवाएं, ठीक है, यानी कि एक सिग्नल जाएगा कि सोडियम की रिलीज़ को कर सोडियम रिलीज़ करवाएं और फिर वेजोडाइलेशन होगी। जब वेजोडाइलेशन होगी तो आपका ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज़ करेगा। लेकिन हम बेसिकली ये देखेंगे कि किस तरह से एल्डोस्टेरोन रेनिन से रिलीज़ कराया गया है। अब जब एल्डोस्टेरोन अगर डायग्राम के अंदर देखें तो जब एल्डोस्टेरोन रिलीज होगा तो ये क्या करेगा, किडनी से रिजॉर्प्शन करवाएगा सोडियम की, ठीक है, और उसको बाहर नहीं निकलने देगा। और जब सोडियम की रिजॉर्प्शन होगी तो ब्लड वॉल्यूम भी इंक्रीज करेगा। इस तरह से जो एंजियोटेंसिन टू है वो एक्ट वर्क करेगा एज अ कंस्ट्रिक्टर, यानी कि एंजियोटेंसिन यहाँ पे अपना डबल एक्शन परफॉर्म कर रहा है और डबल एक्शन वो क्या करवा करेगा कि वेजो कंस्ट्रिक्शन करवाएगा और जैसे ही वेजो कंस्ट्रिक्शन होगी तो ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज कर जाएगा। फिर हमारे पास आता है आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। अब हम यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देखेंगे जिसमें आर्टियो आर्टीरियोस्क्लेरोसिस आएगा, atherosclerosis आएगा। इन टर्म्स को हम वन बाय वन देख लेते हैं कि ये क्या होती हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। अब जब भी स्क्लेरोसिस का वर्ड आए तो it means कि hardening of arteries. Arteries basically हमारे पास क्या होती हैं कि ऐसी ब्लड वेजल्स जिन्होंने डिलीवर करना होता है ऑक्सीजन रिच ब्लड को हार्ट से बॉडी में, ठीक है। अगर आपकी आर्टरीज किसी भी वजह से हार्ड हो जाती हैं, यानी उनके अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो कम हो जाएगी, ठीक है, और वो हार्ड हो जाएंगी, इलास्टिसिटी लॉस कर जाएगी, फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाएगी, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं आर्टीरियोस्क्लेरोसिस। इसकी थ्री डिफरेंट टाइप्स हैं। Number one is arteriolosclerosis, second is Mönckeberg and third is atherosclerosis. Arteriolosclerosis में देखें तो ये स्पेसिफिकली इफेक्ट करेंगे जो हमारी स्मॉल आर्टरीज और आर्टरियोल्स हैं उनको। उसके बाद मोंकबर्ग मीडियल स्क्लेरोसिस वो है कि जिसमें कैल्शियम की डिपोजिशन हो जाएगी मस्कुलर आर्टरीज में और ये ज़्यादातर उन पर्सन पे होगी ओल्डर देन फिफ्टी। की तीन लेयर होती हैं। The first one is adventitia, second is media and the last third one is intima. Intima जो है ये एक इंटरनल लेयर है, ठीक है, यानी इनर लेयर है, अंदर की लेयर है और ये एंडोथीलियम होती है। atherosclerosis में हम स्पेसिफिकली उस लेयर को डिस्कस करेंगे क्योंकि उस लेयर के अंदर लेयन आ जाती है जिसको हम कहते हैं एथ्रोमास, यानी एक प्लेक की फॉर्मेशन हो जाती है। प्लेक किस वजह से होता है? कोलेस्ट्रॉल की डिपोजिशन की वजह से प्लेक बन जाता है ब्लड वेजल के अंदर, जिसकी वजह से आर्टरीज नैरो कर जाती हैं और उसको हम कहते हैं एथ्रोमास। अब एथ्रोमेटस प्लेक के अंदर क्या होता है, आपने याद रखने हैं दो कंपोनेंट, एक तो होता है लिपिड कोर, दूसरा फाइब्रस कैप। लिपिड कोर किस किस से बना होता है, इसके अंदर मेनली कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व हैं, कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल ईस्टर, ठीक है, और लास्ट में नेक्रोटिक डेब्रिस, यानी कोई भी ऐसे सेल्स जो थोड़े वेस्टेड है नहीं चाहिए हमें, ठीक है।
उसके बाद अब क्या होता है कि ये जो एकदम ये जो प्लेक की फॉर्मेशन बनती है ब्लड वेजल के अंदर, ये बिल्कुल सडनली नहीं बनती, एकदम से नहीं बनती, ये with the passage of time बनती है। यानी फॉर एग्जांपल एक पर्सन है जो कोलेस्ट्रॉल इनरिच डाइट लेता जा रहा है, उस पर उसका कोई कंट्रोल नहीं, ठीक है। या ऑन the other hand हम कह सकते हैं कोई ऐसा पेशेंट जो ओबीज है, जिसमें फैट्स की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, कोई स्मोकर है, या फिर कोई ऐसा पर्सन जिसका बहुत ही सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, तो ये प्लेक उनमें with the passage of time slowly आहिस्ता से बनना शुरू कर जाएगा, ठीक है। अब ये प्लेक क्या होता है कि ब्लड वेजल के अंदर हमने कहा कि बन रहा है, अगर नॉर्मली ब्लड वेजल से ब्लड ने फ्लो करना है, लेकिन जब ब्लड वेजल से ब्लड फ्लो करेगा और उस वेजल के अंदर आगे एक प्लेक बना है तो वो ब्लड के ब्लड में ऑब्स्ट्रक्शन काज करेगा, ठीक है, यानी कि उसमें रुकावट आएगी ब्लड को वहाँ से गुजरने में, ठीक है। तो अब जब ब्लड वहाँ से गुजरेगा तो क्या करेगा, उस प्लेक को थोड़ा पुश करेगा कि ये साइड पे हो जाए और वहाँ से ब्लड नॉर्मली फ्लो कर सके। ड्यूरिंग this pushing mechanism क्या होगा कि वो प्लेक अगर टूट जाता है या रप्चर हो जाता है तो वो वहाँ से उतर कर थ्रोम्बोसिस यानी इम्बोलस की तरह एक जैसे ब्लड क्लॉट सा बन जाता है, उस तरह से ये पूरी सर्कुलेट करता रहेगा बॉडी में और तब तक करता रहेगा जब तक ये किसी आर्टरीज में ना चला जाए, ठीक है। और इसके अंदर उसके बाद रिस्क फैक्टर की बात करें कि रिस्क फैक्टर कौन कौन से इन्वॉल्व हैं, तो रिस्क फैक्टर के अंदर इसमें आते हैं हमारे दो factor, constitutional and modifiable. Constitutional factor को हम नॉन मॉडिफाइबल भी कहते हैं क्योंकि ये वो फैक्टर्स हैं जैसे जेनेटिक, एज एंड जेंडर, जिनको हम चेंज नहीं कर सकते, यानी कि ये हमारे अंडर नहीं। अब जैसे age, with the passage of time कोई पर्सन जब सेवेंटी या सेवेंटी प्लस या सिक्सटी प्लस की एज में जाएगा तो उसकी आर्टरीज नैरो होंगी, ठीक है, तो ये हमारे अंडर नहीं। हम बात करें अगर मॉडिफाइबल फैक्टर्स की तो they play a very important role. इसके अंदर हाइपरलिपिडीमिया आता है, हाइपरटेंशन, सिगरेट स्मोकिंग या डायबिटीज़ मेलाइटस। अब जैसे हाइपरलिपिडीमिया को हम उसकी मॉडिफिकेशन को नेक्स्ट स्लाइड में डिटेल से डिस्कस करेंगे। सिगरेट स्मोकिंग की बात करें, कोई ऐसा पर्सन जो बहुत ही सीरियस स्मोकिंग करता है तो स्मोकिंग में कुछ ऐसे एजेंट्स प्रेजेंट होंगे जो उसकी जो एजेंट्स प्रेजेंट होंगे जो डिफरेंट आगे से काजेज बनेंगे। डायबिटीज़ मेलाइटस की बात करें, यानी स्मोकिंग के अंदर वो वेजल्स को डैमेज कर देंगे। डायबिटीज़ मेलाइटस के अंदर फैट का लेवल जो है वो, जो फैट्स होती हैं वो इंक्रीज़ कर देती हैं। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्लाइड के अंदर देखें मॉडिफिकेशन फॉर हाइपरलिपिडीमिया, इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि अब कोई ऐसा पर्सन जो कोलेस्ट्रॉल की इंटेक यानी ऐसी डाइट ले रहा है जिसके अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जैसे कोई सैचुरेटेड फैट है, एग यॉक में प्रेजेंट है, एनिमल फैट में है, बटर है, इस तरह की अगर कोई पर्सन डाइट लेता है तो उससे क्या होता है, प्लाज्मा का कोलेस्ट्रॉल लेवल इंक्रीज कर जाता है। On the other hand opposite side पे अगर बात करें तो अगर कोई पॉली अनसैचुरेटेड वाली फैट डाइट लेता है, जैसे ओमेगा थ्री फैटी एसिड की अगर हम बात करें जो कि फिश ऑयल में बहुत ही अबंडेंट क्वांटिटी में प्रेजेंट है, तो वो क्या करेगा, प्लाज्मा का जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो डिक्रीज़ करेगा। फिर अगर हम एक्सरसाइज की बात करें तो एक्सरसाइज भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कोलेस्ट्रॉल के लेवल को डिक्रीज़ करने में। लेकिन अगर कोई ऐसा पर्सन है जो एक्सरसाइज बिल्कुल भी नहीं करता, सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, तो उसका कोलेस्ट्रॉल इंक्रीज़ करता जाएगा, ब्लड वेजल डैमेज करती जाएंगी और उधर से फिर जब ब्लड वेजल डैमेज करेंगी तो नैरोइंग हो जाएगी, हार्डनिंग हो जाएगी, जो ब्लड है वो प्रॉपरली वेजल में से फ्लो नहीं करेगा, ब्लड फ्लो नहीं करेगा, ऑब्स्ट्रक्शन आएगी, हार्ट को ब्लड सप्लाई नहीं जाएगी, जिसकी वजह से फिर आपको आगे से कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ लीड कर सकती हैं। स्टैटिन्स की बात करें तो statins basically group of drugs हैं जो कोलेस्ट्रॉल की सिंथेसिस को इनहिबिट करने में यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, जब हम ये ड्रग देते हैं तो एक एंजाइम है H M G Co A reductase enzyme, ठीक है, ये एंजाइम्स की जब इन इस ड्रग से इस एंजाइम्स की सिंथेसिस को इनहिबिट किया जाता है, इस एंजाइम्स को स्टॉप किया जाता है, ये बेसिकली एंटी लिपिड ड्रग्स हैं। फिर अगर हम बात करें pathogenesis of atherosclerosis, so this is very important slide. इस स्लाइड पे एक बिल्कुल सेपरेट वीडियो बनी बनाई गई है जिसके अंदर ये प्रॉपर हम जो atherosclerosis की पैथोजेनेसिस को सिर्फ डिस्कस करेंगे। अगर आप देखना चाहते हैं वो वीडियो तो इस वीडियो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को अटैच कर दिया जाएगा, आप उस लिंक को क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। अभी हम नेक्स्ट स्लाइड को डिस्कस करेंगे। फिर हमारे पास आती हैं fatty streaks and atherosclerotic plaque. अब ये फैटी स्ट्रीक क्या होती हैं? फैटी स्ट्रीक बेसिकली एक येलो इस लाइन होती है। नॉर्मली अगर हम बात करें तो इससे पहले अगर हम एक एग्जांपल लें तो अगर हम जो बाहर के खाने होते हैं, अगर वहाँ से कोई भी जो कोई बाहर का जो अगर हम आ, कोई रेस्टोरेंट के सालन की बात करें तो उनके ऊपर एक ऑयल की लेयर सी होती है, ठीक है, पतली सी थिन सी लेयर। इसी तरह ब्लड वेसल में भी ये इस तरह से होती है और इसकी कोई इतनी प्रोमिनेंस नहीं होती। लेकिन अगर कोई नॉर्मली ये येलो होती है क्योंकि लिपिड प्रेजेंट होते हैं, लेकिन अगर वहाँ पे कोई थ्रोम्बोसिस क्लॉट आ जाए तो ये येलोइश ब्राउन से कलर की हो जाती है। एथेरोस्क्लेरोटिक प्लेक की बात करें, the key features of this lesions are intimal thickening. हमने बात की कि यहाँ पे मेन रोल कौन सी लेयर प्ले कर, जो लेयर है वो प्ले करी थी, इंटीमल लेयर, उसकी थिकनिंग हो जाएगी एथेरोस्क्लेरोटिक प्लेक के अंदर, और दूसरा लिपिड की एक्यूमुलेशन हो जाएगी। और एक वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो याद रखने वाली कि इसमें जब ये कंडीशन एथेरोस्क्लेरोटिक प्लेक की होती है तो ये atherosclerosis की कंडीशन होती है तो कौन कौन सी आर्टरीज इन्वॉल्व होती हैं, उन आर्टरीज का आपने नाम याद रखना है। The number one is infracranial abdominal infrarenal abdominal aorta, second one is coronary artery, third one is popliteal artery, fourth one is intercarotid and fifth one the last one is Vessels of circle of Willis. In arteries के नाम आपने दोबारा मैं रिपीट कर देती हूँ। The first one is infrarenal abdominal aorta, coronary artery, popliteal artery, internal carotid artery and vessels of circle of Willis. ये वो आर्टरीज हैं जो इसमें इन्वॉल्व होती हैं। ये था आज का टॉपिक। जो इसका रिमेनिंग पार्ट रह गया है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Till then stay happy and stay blessed.